लेख्रीत है गदला मेंतरे आरेटे straps कि अर्ते शाट में आपका बहोत बहुत स्वां रहें तो फिरेंट में है निम्हें है कि ऊप्छी निम्हें को की सर्माउंटेड है इसके उपर एक फ्लेग स्टेफ लगा है हाइट है इसके 6 मीटर आट पॉइंट ओन दे प्लेइन दे अंगल ऑफ एलिवेशन ऑफ बॉटम ऑफ फ्लेग स्टेफ इस थर्टी डिग्री एंड आट ऑफ दे टॉप फ्लेग स्टेफ लगा हुआ है उसके नियुक्त फ्लेइन पर 18 सक टावर विव है इसके प Kız यहां लगा हूआ है इसटा को अधिक असे मने स्ट है यहां पेड ही मैं अब कहए रहा है कि स्टेफ मअ बॉटम पॉर्शन है और यह टॉप पॉर्शना ठीक है, flag का जो bottom portion है अच्छा ये भी देखे दिया हुआ है surmounted by a vertical flag step of height 6 meter that means इस flag की height जो है वो 6 meter है ठीक है आपसे ये कह रहा है कि जो इसका bottom है bottom के साथ जो angle of elevation बन रहा है of the plane वो बन रहा है 30 degree that means यहां से बन रहा है जो angle of elevation वो बन रहा है 30 degree and from the top the angle of elevation to the ground is 60 degree तो चुकि इसके top से जो बन रहा है elevation angle वो कितना बन रहा है वो बन रहा है 60 degree तो यह रहा है वो पूरा angle और यह रहा 60 degree और यह रहा आपका point D A, B, C और फिर वो D बस इतना यहां find करना है आपको height of the tower इसे हम suppose कर लेते हैं कि height of the tower B h meter ठीक है तो यह जो है h है यहां पर और और कुछ नहीं दिया है यहां पर चलिए ठीक है ओके question ने बस इतना ही दिया हुआ है और यहां पर root 3 की value दी हुई है आपको 1.732 यहां पर यहां पर आपको क्या दिया हुए है BD is equal to 6 meter angles दिया हुए है A, C, B A, C, B आपको given है कितना 30 degree and D, C, A यह आपको given है 60 degree इतना आपको पता है यहां से अब आपको h find करना है चलिए देखते है रूल हमारा hypotenuse तो हमें यहां भी नहीं पता है पता क्या है सिर्फ perpendicular ही पता है base भी नहीं पता है लेकिन hypotenuse का हमें use करके कुछ मिलने भी नहीं वाला है तो हम ले लेते हैं यहां पर perpendicular और base लेते हैं तो दिखें P और B यहां दिया हुआ है 10 ही ले लेते हैं यहां पर इंट्रेंगल इंट्रेंगल D, C, A इंट्रेंगल यहां पर देखें 1060 जो बनेगा आपका बड़ा वाला एंगल यह बनेगा AD upon AC 1060 की value होती है under root 3 और AD की value है आपकी H plus 6 upon AC तो AC आपका हो जाएगा यह under root 3 के साथ और यह होगा H plus 6 तो यहां से AC की value कितनी हो जाएगी H plus 6 upon under root 3 equation number 1 अरशान होने वाली बात नहीं है कि AC आ रहा है तो कैसे करेंगे हम लोग कर लेंगे इसे अब देखते हैं next step में क्या है in right triangle BAC यहां पर दिया होए 10 के value 30 और यह होगा आपका AB upon AC 1030 होता है 1 upon root 3 और AB आपका H है और AC तो पता ही नहीं है यहां दे AC हो गया है H under root 3 यानि की root 3H ऐसे लिख लिख लिखेंगे root 3H ज्यादा सही लगेगा यह हुआ आपका equation number 2 using equation 1 and 2 अब 1 और 2 का हम use करेंगे using equation 1 and 2 use करने पे क्या दिख रहा है AC और AC दोनों का left hand side equal है तो right hand side भी equal हो जाएगा ऐसे नहीं समझ भी आता है तो यहां से AC की value जो है यहां put कर लेंगे तो हम कर लेते हैं वही काम under root 3H is equal to H plus 6 upon under root 3 root 3 का multiply यहां करेंगे root 3 का multiply करेंगे तो यह हो जाएगा 3H is equal to H plus 6 H इधर आएगा तो यह हो जाएगा 3H minus H is equal to 6 यहां से 2H is equal to 6 तो H की value यहां से हो चुकी है आपकी 6 by 2 और यह 2 3 जा 6 यहां से H की value मिल चुकी है 3 और हमें क्या find करना था we have to find the height of the tower so the height of the tower be so the height of the tower be 3 meters और यह रहा आपका question number 7 का full solution तो इस तरह से हम करेंगे आपका question number 5th, 6th और 7th ठीक है एक ही तरह के लगबग questions है मैंने इसके पहले वीडियो में आपको question number 5th और 6 बताये थे उसी तरह से हमने इसी भी कर लिया है लगबग लगबग सेम तरह के ही यह questions थे आई हो friends कि आपको question समझ में आया होगा question के regarding कोई भी query हो आप comment box में comment जरूर करिएगा वीडियो पसंद आ रहा हो आपको question समझ में आ रहा हो तो भी मुझे यह बताने के लिए comment जरूर करिएगा कि मेरा पढ़ाया हुआ आपको समझ में आ रहा है मिलते हैं अपने next वीडियो में एक नए question के साथ till then take care and bye bye